प्रदेश विधान सभा की तरज पर नगणिगम शिमला को भी जल्द ई निगम बनाया जा रहा है इसको लेकर निगम के सभी पार्षदों को प्रशिक्षन दिया जा रहा है शनिवार को पार्षदों को ई निगम के बारे में प्रशिक्षन प्रदान करने के लिए शिमला बचत भवन में कारेशाला आयोजित की गई शिमला नगा निगम ई निगम बनने वाली प्रदेश की पहली निगम होगी हिमाचर प्रदेश विधान सभा के बाद अब नगा निगम शिमला भी पेपरलेस होने जा रही है निगम के सदन की कारेवाही के साथ सभी कारेओं को ओनलाइन माध्यम से करवाने की तयारियां की जा रही है इसी के चलते निगम के सभी पार्शदों को ई निगम के बारे में प्रशिक्षन प्रदान करने के लिए शिमला स्थित बचत भवन में कारेशाला का आयोजन किया गया इस दोरान सदन में सभी पार्षदों को ई निगम बनने के बाद निगम की कारे प्रणाली में आने वाले बदलावों के साथ ही निगम की वेफसाइट के बारे में भी जानकारी प्रदान की गई अब सभी अपने अपने वार्डों में चल रहे हैं विकासकारियों की प्रगती की जानकारी भी ओनलाइन प्राप्त कर सकते हैं मीडिया से बातचीत के दौरान नगनिगम आयुक्त आशीश कोहली ने बताया कि प्रदेश की विधान सभा की तरज पर नगनिगम शिमला को भी इनिगम बनाया जा रहा है जिसके लिए सभी पार्षदों को प्रशिक्षित करने के लिए कारेशाला का आयोजन किया गया है उन्होंने कहा कि इनिगम बनने के बाद सभी पार्षद अपने प्रश्ण भी ओनलाइन पूछ सकेंगे और निगम की सारी गतिविध्यों की जानकारी भी वेबसाइट पर ही उपलब्ध होगी कोहली ने कहा कि शिमला नगा निगम यी निगम बनने वाली देश की पहली निगम होगी और निगम के अगले सदन की कारेवाही पेपरलेस होगी एंकी शिमला ने निकसी के थूब जो कि नीसी के सिस्टर कंसर ने उनके दोड़ा एक सफ्ट्वेर बनाया है और आज जो था हमारा इसमें हमने सब कॉंसलर्स को एक प्रेजेंटेशन दी है जिसमें की जो हमारा अजेंडा होता है हमारा हाउस मंतली जैसे आपको बता है वो होता है जी एफसी की मीटिंग होती है ये सब आनलाइन रहेंगी और इसमें जो कॉंसलर है वो अपना कोश्चन अपलोड कर सकते हैं आनलाइन और अजेंडा भी जो है वो भी इबुक की तरह रहेगा मतलब की ये सारा काम पेपरलेस हो जाएगा इसी के साथा जो हमारे डिवल्मेंटल वर्क्स हैं वोड्स के वो भी वाड वाइस हर कॉंसलर देख पाएगा की उसके वाड में डिफरेंट परजेक्ट्स के अंदर स्मार्ट सिटी, अमरूत, एमसी हेट के अंतरगत क्या क्या काम हो रहे हैं, तो आज हमने ये इनिशिल एक प्रेजेंटेशन सब कॉंसलर को दे दी हैं, इसमें उनके कुछ वैलिबल सुजेशन भी आए हैं, इसके परांत हमने शेडियूल फिक्स किया है, जिसमें जो हमारे कॉंसलर हैं, वो ट्रेनिंग दुबारा से आईटी सेल के साथ करेंगे, और अगला हाउस जो है, हमारा परियास रहेगा, वो ट्राइल रन करेंगे, हम पेपरलेस तरीकेश उसको करने की, और फिर हम इसको फॉर्मली इनाउगरेट इकरवाई ब्यूरो रिपोर्ट, सिटी चैनल, शिम्ला